कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने अपने लाहौल स्पीति के दौरे के दौरान बयान दिया था। बहुचर्चित गुड़िया प्रकरण मामला एक छोटा सा मामला था, लेकिन उस समय बीजेपी ने इस मसले पर खूब राजनीति की थी। प्रतिभा सिंह के इस बयान के बाद मानो सियासी बयानबाजी का सैलाब प्रदेश में आ गया हो। इसके विरोध में BJP Mahila Morcha ने प्रतिभा सिंह के खिलाफ सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया और जमकर नारेबाजी किए। विरोध प्रदर्शन बीजेपी की प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य और जुब्बल कोटखाई में बीजेपी उम्मीदवार नीलम सराय के नेतृत्व में किया गया। उन्होंने सांसद प्रतिभा सिंह के उस बयान को, जिसमें कि उन्होंने गुड़िया प्रकरण को एक छोटा सा मामला करार दिया था, कहा कि वो महिला विरोधी है। साथ ही आपको बता दें कि इस पर अब Vikramaditya Singh का बयान भी सामने आया। हालांकि प्रेस कॉन्फ्रेंस भी प्रतिभा सिंह की तरफ से की गई और कहा कि मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया।
हमारे कार्यकाल में जब हमारी सरकार थी, एक छोटी सी वारदात हुई थी, एक गांव में एक लड़की के साथ दुर्व्यवहार हुआ था, बच्ची थी स्कूल की, तो बीजेपी के लोगों ने इतना उसका हल्ला मचाया, पुलिस का दफ्तर जला दिया और ये कहा कि इसकी इन्वेस्टिगेशन हुई होनी चाहिए। उस टाइम राजा साहब मुख्यमंत्री थे, उन्होंने तुरंत आदेश दिए और दूसरे दिन ही सी बी आई आकर उसकी जांच पड़ताल करने के लिए आई और उन्होंने वो जांच पड़ताल की। पर इतना इन्होंने इसका रोना रोया कि जब तक उन्होंने सरकार में बदलाव नहीं आया तब तक वो उस बात को भुलाते रहे लोगों के बीच में और उस कांड को इतना कहकर इतना कुछ आ, लोगों को बताने की कोशिश की कि बड़ा भारी इसमें कुछ हुआ है। हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं था, जनता जानती थी, लोग जानते थे इस बात को। और जब ये काम इतना बड़ा हो गया तब वो इस बात पर ना चर्चा करते ना इसके इस विषय पर चिंतित है। तो मैं आपसे यही कहना चाह रही थी कि आज हमारे को पूछना है इनकी सरकारों को कि आपने महंगाई के ऊपर, बेरोजगारी के ऊपर, ये भ्रष्टाचार के ऊपर आपने क्या किया, क्या किया, उसका कोई जवाब नहीं इनके पास।
देखिए, मैं एक चीज जरूर कहना चाह रहा हूं, गुड़िया जैसा हत्याकांड इस देवभूमि Himachal Pradesh में हुआ और वो प्रदेश का ही नहीं पूरे देश भर में एक बहुत बड़ा मुद्दा था और उस बात को छोटी सी घटना कहना मैं समझता हूं कि बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण।
कल जो कांग्रेस की अध्यक्ष हैं उनका बयान भी हमने जो गुड़िया प्रकरण हुआ उसको लेकर सुना और उन उन्होंने जो है रेप जैसे जघन्य अपराध को ये छोटी मोटी घटना करार दिया। ये समझ मैं समझता हूँ बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। एक बेटी के साथ जो दरिद्रता हुई, जो है जिस प्रकार से उसको उसको उसके साथ दुर्व्यवहार किया गया और वो कांग्रेस के जो प्रदेश के अध्यक्ष उसको एक छोटी घटना कहें, ये इससे बड़ी चिंता का विषय और दुर्भाग्य की विषय क्या हो सकता है। इसी प्रकार से जो उनके नेता प्रतिपक्ष हैं वो भी जिस जिस भाषा का उपयोग करते हैं, मैं समझता हूं कि भले ही हम लोग जो है हम राजनीति में हम लोग हैं, लेकिन राजनीति के अंदर एक सभ्य भाषा का प्रयोग होना चाहिए। हमको सदा ही एक मर्यादित भाषा का उपयोग करना चाहिए, वो चाहे विपक्ष में है या पक्ष में है, सभी लोगों को मर्यादा के अंदर जो बात करनी चाहिए।
भाजपा की महिला नेत्रियों पर हमें बहुत तरस आता है। जिस तरीके से श्रीमती प्रतिभा सिंह के तथाकथित बयान पर वो प्रदर्शन कर रही है, अगर Himachal Pradesh में जो जयराम सरकार में पिछले साढ़े चार साल में जो पंद्रह सौ बलात्कार Himachal Pradesh के अंदर हुए हैं, अगर उसमें उसी तरीके का तांडव उन्होंने मचाया होता तो हम इन नेत्रियों के मुरीद हो गए होते। मगर ये बेचारी राजनीति की शिकार है, जो इनके राजनीतिक आका इन्हें आदेश कर देते हैं उस पे चलने पे मजबूर होती हैं। इसलिए हमारी संवेदनाएं इन महिला नेत्रियों के साथ हैं। इनको मैं कहूंगा सही के साथ आगे चले और गलत का विरोध करें।
कल एक और बयान आया कि मीडिया ने उसको तरोड़ मरोड़ के जो है वो जनता के समक्ष रखा। जब वो बोल रही थी तो वो लाइव हो रहा था और वो लाइव होने के माध्यम से हमने वो सब सुना, तो मीडिया उसमें कहाँ से आ गया और मीडिया ने कहाँ तरोड़ा मरोड़ा। देश में आज ज्ञापन के माध्यम से डिप्टी कमिश्नर के द्वारा राज्यपाल तक अपनी बात को पहुंचाने का एक प्रयास किया है कि प्रतिभा सिंह जी अपने इन शब्दों को वापस लें।
श्रीमती प्रतिभा सिंह जी, जो उनका भी बयान आया है कि मीडिया ने इसको तोड़ मरोड़ के पेश किया है। तो मैडम आपको ज्ञात होगा कि आप कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रही थी, आप कोई वहाँ पे बयान नहीं दे रही थी, आप एक जनसभा को संबोधित कर रही थी और आप लाइव थी और वहाँ बार बार कह रही थी कि जो गुड़िया कांड एक मामूली सी घटना है और एक गुड़िया कांड एक इतना जघन्य अपराध था जो पूरे समूचे Himachal Pradesh देवभूमि को जिसने हिला दिया था। तत्कालीन कांग्रेस सरकार में रोंगटे खड़ कर, खड़े कर देने वाली ये वारदात थी और आपको ये एक छोटी सी वारदात लगती है। तो उनका ये शर्मनाक और जो उनका ये बयान है, हम उसकी निंदा करते हैं और उनसे हम सार्वजनिक तौर पर वो हिमाचल देवभूमि की जनता से और गुड़िया के माता पिता से सार्वजनिक तौर से माफी मांगते हैं।